Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम न्यूली अपॉइंटेड प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट इस टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि पिछले एक साल में जितने भी देशों के नए प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं उन्हें हम डिटेलिंग के साथ डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम का पार्ट बनते हैं और ये सारे क्वेश्चन आपके आगामी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और आप इस वीडियो की पीडीएफ टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो अभी हाल ही में जो सना मारिन है यह बन गई है फिनलैंड की नई प्रधानमंत्री। इसके साथ ही यह विश्व की सबसे युवा प्रधानमंत्री भी बनी है। इनकी उम्र है मात्र चौंतीस वर्ष और यह विश्व की सबसे युवा प्रधानमंत्री बनी है। बात की जाए यदि फिनलैंड की तो कैपिटल क्या है? हेलसिंकी। करेंसी है यूरो। फिनलैंड से रिलेटेड आप एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा, कुछ समय पहले ही यानी कि 2019 में ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स जारी किया गया था, जिसमें जो फिनलैंड है यह टॉप पर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पुर्तगाल से दोबारा से प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं एंटोनियो कोस्टा। ध्यान दीजिए, दो नामों में कंफ्यूजन हो सकता है। एक है एंटोनियो गुटेरस, ये है यूनाइटेड नेशंस के महासचिव और यह भी पुर्तगाल से ही हैं, लेकिन हम बात कर रहे हैं पुर्तगाल के प्रधानमंत्री की। ये दोबारा से बने हैं एंटोनियो कोस्टा। अब यदि बात की जाए पुर्तगाल की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? लिस्बन। करेंसी है यूरो। और पुर्तगाल से ही एक मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम सामने आता है जो कि करंट से रिलेटेड है, इनका नाम है जोआओ फेलिक्स। और ये कौन है? तो ये पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर हैं, जिन्हें कुछ समय पहले ही यानी कि दिसंबर 2019 में गोल्डन बॉय अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये कुछ समय पहले ही बन गए हैं बोरिस जॉनसन। अब यदि बात की जाए ब्रिटेन की तो इससे रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि क्लाइमेट इमरजेंसी लागू करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो पहला देश पूछा जाए तो यह है ब्रिटेन, दूसरा देश पूछा जाए तो यह है आयरलैंड, लेकिन पहली सिटी पूछी जाए तो यह है मैक्सिको सिटी जिसने क्लाइमेट इमरजेंसी लागू की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में श्रीलंका के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं गोटबाया राजपक्षे। यह तो है श्रीलंका के प्रेसिडेंट, और जो श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर है महिंद्रा राजपक्षे, ये दोनों ही भाई भाई हैं। और प्रेसिडेंट बनने के बाद गोटबाया राजपक्षे यह भारत विजिट पर भी आए थे। अब यदि बात की जाए श्रीलंका की तो यहाँ की कॉमर्शियल कैपिटल क्या है? कोलंबो। एग्जीक्यूटिव कैपिटल क्या है? जयवर्धनेपुरम कोट्टे। और कोलंबो से ही रिलेटेड एक करंट अफेयर का क्वेश्चन आप याद रखिएगा कि हाल ही में दक्षिण एशिया का सबसे ऊंचा टावर जिसका नाम क्या है? लोटस टावर, इसका अनावरण कोलंबो में ही किया गया है। साथ ही भारत और श्रीलंका के बीच एक एक्सरसाइज होती है। एक्सरसाइज का नाम क्या है? मित्र शक्ति, जो कि भारत और श्रीलंका के बीच की एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। इसका आयोजन किया गया था महाराष्ट्र के पुणे में ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, हाल ही में रसिया का नया प्रधानमंत्री है किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में बन गए हैं मिखाइल मिशुस्टिन। ये दो तीन दिन पहले ही बनाए गए हैं और इन्होंने स्थान लिया है दमित्री मेदवेदेव का। जो दमित्री मेदवेदेव थे, इन्होंने अपना इस्तीफा दिया यहाँ के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को और अब नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं मिखाइल। अब यदि बात की जाए रसिया की, तो यहाँ की कैपिटल क्या है? मॉस्को। करेंसी है रूबल। भारत और रसिया के बीच दो एक्सरसाइज होती है, एक का नाम है इंदिरा, दूसरे का नाम है एविया इंदिरा। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर यह रसिया के द्वारा ही लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ताइवान का राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता है? तो ये अभी हाल ही में जीत लिया है साई इंग वेंग ने और ये अब दोबारा से ताइवान की प्रेसिडेंट बन गई है। अब यदि बात की जाए ताइवान की, तो यहाँ की कैपिटल क्या है? ताइपे। करेंसी क्या है? New Taiwan dollar. और ताइवान से रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखिएगा कि समलैंगिक विवाह को वैध करने वाला एशिया का पहला देश ताइवान ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अल्जीरिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये अभी हाल ही में बनाए गए हैं अब्दुल तेब्बोने, यानी कि ऑप्शन ए। अब यदि बात की जाए अल्जीरिया की, तो यहाँ की कैपिटल क्या है? अल्जीरियर्स। यहाँ की करेंसी क्या है? अल्जीरियन दिनार। तो कैपिटल और करेंसी भी आप याद रखिएगा, जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नामीबिया के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं हेंग गैंगोब। अब यदि बात की जाए नामीबिया की, तो यहाँ की कैपिटल क्या है? विंडहोक। करेंसी क्या है? Namibian dollar. Next question है, हाल ही में इंडोनेशिया के दोबारा से प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो दोबारा से बने हैं जोको विडोडो। बात की जाए यदि इंडोनेशिया की, तो कैपिटल अब बदल चुकी है, अब है ईस्ट कालीमंतन, पहले थी जकार्ता, और जकार्ता में ही हेडक्वार्टर स्थित है आसियान का। आसियान यानी कि association of South East Asian nation, इसका हेडक्वार्टर स्थित है इंडोनेशिया के जकार्ता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ट्यूनीशिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये भी अभी हाल ही में बनाए गए हैं कैस सईद। बात की जाए यदि ट्यूनीशिया की, तो यहाँ की कैपिटल क्या है? ट्यूनिस। और करेंसी क्या है? ट्यूनीशियन दिनार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मॉरिशस के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं पृथ्वीराज सिंह रूपन। अब यदि बात की जाए मॉरिशस की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? Port Louis. करेंसी क्या है? मॉरिशियंस रुपी। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो इनका नाम है प्रविंद जगन्नाथ। जो प्रविंद जगन्नाथ है, यह पिछले साल ही, यानी कि जब पंद्रहवा प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया था 2019 में, तब यह मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वेनेजुएला के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो अभी हाल ही में बन गए हैं निकोलस मादुरो। हाल ही में का मतलब है पिछले एक साल की हम बात कर रहे हैं, और निकोलस मादुरो यह बने हैं वेनेजुएला के नए राष्ट्रपति। अब यदि बात की जाए वेनेजुएला की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? कराकस। और करेंसी क्या है? तो यहाँ की दो करेंसी है, एक है पेट्रो और दूसरी है वेनेजुएलियन बोलीवर। तो दोनों ही आप याद रखिएगा। ब्राज़ील के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं जेयर बोल्सनारो। अब यदि बात की जाए ब्राज़ील की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? ब्राज़ीलिया। करेंसी क्या है? Brazilian real. और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं जेयर बोल्सनारो, इनसे रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का क्वेश्चन आप याद रखिएगा। अभी हाल ही में जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया जाएगा 26 जनवरी 2020 को, इसमें ये मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि यह स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है और इनका नाम है जुजाना कैपिटोवा। बात की जाए यदि स्लोवाकिया की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? ब्रतिस्लावा। करेंसी क्या है? यूरो। तो कैपिटल करेंसी दोनों ही याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इथियोपिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं सेहल वर्क। बात की जाए यदि इथियोपिया की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? अदिस अबाबा। करेंसी क्या है? इथियोपियन बिर। और कुछ समय पहले ही यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है, नाम क्या है? अबी अहमद अली। इन्हें नोबल पीस प्राइज जो कि 2019 में दिया गया, नोबल पीस प्राइज 2019 से सम्मानित किए गए थे अबी अहमद अली। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में जो इथियोपिया का पहला सैटेलाइट है, नाम क्या है? I T R S S, यानी कि इथियोपियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट, इसे लॉन्च किया गया है चाइना से और यह सैटेलाइट इथियोपिया का पहला सैटेलाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं सिरिल रामाफोसा। अब यदि बात की जाए साउथ अफ्रीका की तो यहाँ की तीन कैपिटल है, केप टाउन, प्रिटोरिया और ब्लोएमफोंटेन। करेंसी क्या है? साउथ अफ्रीकन रैंड। और प्रेसिडेंट तो यही बने हैं सिरिल रामाफोसा। सिरिल रामाफोसा से रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखिएगा, 26 जनवरी 2019 को जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया गया था, इसमें यह मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे। और अभी मैंने बताया पिछले क्वेश्चन में, जो अभी रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया जाएगा, इसमें जो ब्राज़ील के प्रेसिडेंट हैं, इनका नाम क्या है? जेयर बोल्सनारो। ये शामिल होंगे मुख्य अतिथि के रूप में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मालदीव के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं इब्राहिम मोहम्मद सोली। बात की जाए यदि मालदीव की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? माले। करेंसी क्या है? रुपया। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो कुछ समय पहले ही भारत और मालदीव के बीच जो एक्सरसाइज होती है, एक्सरसाइज का नाम क्या है? ई कुवरिन। इसका आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका आयोजन किया गया था महाराष्ट्र के पुणे में। तो विन्यू भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री बन गई हैं शेख हसीना। बात की जाए यदि बांग्लादेश की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? ढाका। करेंसी है टका। यहाँ की जो कैपिटल है ढाका, यहीं पर हेडक्वार्टर स्थित है बिम्स्टेक का। बिम्स्टेक यानी कि Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, इसी का हेडक्वार्टर स्थित है ढाका में। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? तो इनका नाम है अब्दुल्ला हामिद। यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, जिनकी हम बात कर रहे हैं, इन्हें कुछ समय पहले ही अब्दुल कलाम अंतर्राष्ट्रीय स्मृति अवार्ड से सम्मानित किया गया था। भारत और बांग्लादेश के बीच एक एक्सरसाइज होती है, इस एक्सरसाइज का नाम क्या है? संप्रति। और इसका आयोजन किया गया था बांग्लादेश के ही थंगेल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ समय पहले ही पाकिस्तान के राष्ट्रपति कौन बनाए गए हैं? तो राष्ट्रपति की बात की जा रही है, यह है आरिफ अलवी और प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, जो कि पाकिस्तान के भूतपूर्व क्रिकेटर भी रह चुके हैं। बात की जाए यदि पाकिस्तान की तो राजधानी क्या है? इस्लामाबाद। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में पाकिस्तान में एक जगह है पेशावर। पेशावर में एक हिंदू पंचतीर्थ स्थल है जिसे कुछ समय पहले ही नेशनल हेरिटेज घोषित किया गया है। और पाकिस्तान इसने भारत के साथ सभी तरह के ट्रेड भी खत्म कर दिए हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफगानिस्तान के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? और इनका नाम है अशरफ गनी। बात की जाए यदि अफगानिस्तान की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? काबुल। जो बॉलीवुड अभिनेता थे, नाम क्या है? कादर खान। इनका जन्म इसी काबुल में हुआ था। और यहाँ की करेंसी क्या है? तो करेंसी है अफगान अफगानी। और प्रेसिडेंट तो यही बन गए हैं अशरफ गनी। और अफगानिस्तान से ही रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है जो कि एक क्रिकेटर का है, आप लोगों को याद भी होगा, राशिद खान। यह है अफगानिस्तान से ही रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो यह बन गए हैं इमैनुअल मैक्रोन। बात की जाए यदि फ्रांस की तो कैपिटल क्या है? पेरिस, जो कि सीन नदी के किनारे बसा हुआ है। यहाँ की करेंसी क्या है? यूरो। और कुछ समय पहले ही फ्रांस ने फेड कप अपने नाम किया है। फेड कप जो कि महिलाओं के टेनिस से रिलेटेड है, यह जीत लिया है फ्रांस ने ही।
साथ ही यहाँ के जो प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन और भारत के जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी जी, इन दोनों को ही संयुक्त रूप से यूनाइटेड नेशंस यानी कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा champion of the earth award से सम्मानित किया गया था। 2018 की हम बात कर रहे हैं। और क्यों सम्मानित किया गया था? सोलर अलायंस के क्षेत्र में काम करने के लिए। तो ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएई के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये दोबारा से बन गए हैं खलीफा बिन जायद अल निहान। अब यदि बात की जाए यूएई की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? अबू धाबी। और अबू धाबी में ही विश्व का सबसे प्राचीनतम मोती भी खोजा गया है। करेंसी क्या है? यूएई दिरहम। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो जो नरेंद्र मोदी जी है, इन्हें कुछ समय पहले ही यूएई के हाईएस्ट सिविलियन ऑनर, जिसका नाम क्या है? जायद मेडल, इससे भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो यह बन गए हैं मुहम्मद बुहारी। अब यदि बात की जाए नाइजीरिया की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? अबूजा। करेंसी क्या है? नाइजीरियन नायरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं बेंजामिन नेतन्याहू। प्रधानमंत्री की बात की जा रही है। बात की जाए यदि इसराइल की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? जेरूसलम। करेंसी क्या है? इजरायली न्यू सेकल। तो कैपिटल और करेंसी तो आप ज़रूर याद रखिएगा। इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, हाल ही में यूक्रेन के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं व्लादिमीर जेलेंस्की। अब यदि बात की जाए यूक्रेन की तो यहाँ की कैपिटल क्या है? कीव। करेंसी क्या है? यूक्रेनियन हरविना। तो ये आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यह थे न्यूली अपॉइंटेड प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट से related top 25 most important MCQ. I hope ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया है तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और ऑनलाइन स्टडी पॉइंट और 2.0 इन दोनों को ही लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.